वीडियो के अंदर हम बात करेंगे social media influencer Shadab Khan के बारे में। असल में Shadab khan ने अपनी वाइफ shalini suryavanshi को हाल ही में डिवोर्स दिया है और ये बात और भी खास तब हो जाती है जब आपको पता हो कि शादाब पास्ट में अपनी long term girlfriend Muskan Sharma को भी चीट कर चुके हैं। सो गाइस, क्या है पूरा मामला मैं आप लोग के साथ में इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाली हूँ, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिए और स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखिए। एंड अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको मेरे अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Shadab khan जो कि बेसिकली मुंबई महाराष्ट्र की एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते हैं, उन्होंने अपने करियर की शुरुआत केवल 22 साल की उम्र में टिकटॉक जैसे प्लेटफॉर्म पर की थी। हालांकि गाइस, उन्होंने यहां पर अकेले नहीं बल्कि अपनी गर्लफ्रेंड मुस्कान शर्मा के साथ अपने करियर की शुरुआत की थी। शुरुआत से ही इन्होंने कपल वीडियोस क्रिएट किए थे एंड गाइस, इनके कपल वीडियोस को व्यूअर्स ने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया था एंड इसी कारण शादाब एंड मुस्कान दोनों ही हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एज कपल ही दिखाई देते थे, चाहे फिर वो यूट्यूब हो, इंस्टाग्राम हो या फिर टिकटॉक, हर एक जगह मुस्कान एंड शादाब की जोड़ी कमाल कर रही थी। एंड गाइस, दोनों का करियर भी बहुत अच्छा चल रहा था। काफ़ी कम टाइम में ये दोनों बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुके थे। हालांकि गाइस, इन लोगों के रिलेशनशिप में सारी चीज़ें इतनी भी आसान नहीं थी, क्योंकि मुस्कान एक ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करती हैं, वहीं Shadab khan एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते हैं। हालांकि इनका रिलेशनशिप केवल एक दो साल का नहीं बल्कि पूरे दस साल का था। इसी कारण पता लगता है कि मुस्कान जो थी वो शादाब के लिए कुछ ज़्यादा ही सीरियस थी एंड इसी कारण अपने पेरेंट्स के काफ़ी ज़्यादा मना करने के बाद भी उन्होंने इस रिलेशनशिप को कायम रखा था। जी हाँ गाइस, मुस्कान के पेरेंट्स का मानना था कि मुस्कान को इस रिश्ते में नहीं आना चाहिए because Shadab एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते हैं एंड इस रिश्ते का कोई भी फ्यूचर नहीं है। पर फिर भी गाइस, उन्होंने अपनी पूरी फैमिली के अगेंस्ट जाकर Shadab khan को सपोर्ट किया एंड इतना ही नहीं, पूरे दुनिया के सामने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर साथ में एज कपल भी दिखाई दी। ये सिलसिला बहुत अच्छा चल रहा था, दोनों अपने करियर में काफ़ी अच्छा कर रहे थे, बहुत कम टाइम में ही बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी हो चुके थे। और एक टाइम ऐसा आया जब इंस्टाग्राम स्क्रॉल करते टाइम पर Shadab khan की नज़र पड़ी shalini suryavanshi की प्रोफाइल पर एंड शालिनी उन्हें स्टार्टिंग से ही बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगी। इसी कारण उन्होंने शालिनी को मैसेज ड्रॉप करा एंड यहाँ से शालिनी एंड शादाब की बातचीत की शुरुआत हुई। उस टाइम पर शादाब ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुके थे, वहीं शालिनी एक बहुत ही छोटी क्रिएटर थी।
तो दोनों ने साथ में वीडियोस क्रिएट करने की सोची। इसी कारण दोनों ने एक दूसरे से मिलना शुरू करा, जबकि शालिनी एंड शादाब की मुलाकात के बारे में मुस्कान को बिल्कुल भी खबर नहीं थी। मुस्कान अपने दिल में कुछ अलग ही ख्वाब जमा कर रही थी। एक्चुअली गाइस, इन लोगों के रिलेशनशिप को पूरे 10 साल कंप्लीट हो चुके थे और मुस्कान ने बहुत जिद करके अपने पेरेंट्स को फाइनली दोनों की शादी के लिए कन्विंस कर लिया था और बहुत जल्द ही ये लोग शादी के बंधन में बंधने वाले थे। पर इसी दौरान शादाब की नज़दीक या shalini suryavanshi से कुछ ज़्यादा ही बढ़ने लगी एंड वहीं वो मुस्कान के साथ बहुत ज़्यादा अपसेट रहने लगे। ये चीज़ मुस्कान नोटिस कर रही थी। पर गाइस, ये कोई एक दो साल का रिलेशनशिप नहीं था, बल्कि पूरे 10 साल का रिलेशनशिप था एंड इसमें मुस्कान ने बहुत ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट किया था। इसी कारण शादाब के बहुत गंदा ट्रीट करने के बावजूद भी वो इस रिश्ते को बचाने की पूरी कोशिश कर रही थी। और गाइस, उन्हें कानों कान खबर नहीं थी, उन्हें इस बात का कोई अंदाजा भी नहीं था। शादाब ने बिना किसी को इन्फॉर्म किए shalini suryavanshi से शादी कर ली एंड इंस्टाग्राम पर पिक्चर्स को अपलोड करके ये जानकारी अपने फैंस को दी। गाइस, शालिनी एंड शादाब के रिलेशन में भी चीज़ें नॉर्मल नहीं थी because Shalini एक हिंदू फैमिली से बिलोंग करती थी। तो शादाब से शादी करने के लिए शालिनी ने भी अपने पेरेंट्स को चीट किया था एंड वो घर से भाग गई थी। अब हुआ ये कि शालिनी एंड शादाब ने साथ में वीडियोस क्रिएट करना स्टार्ट किया एंड गाइस, उन्होंने अपनी एक अलग ही दुनिया बसाई। हालांकि मुस्कान को चीट करने के कारण शालिनी एंड शादाब को हमेशा से ही बहुत ज़्यादा हेट मिला सोशल मीडिया के ऊपर, पर वक्त के साथ साथ उन्होंने भी अपना एक इंडिविजुअल फैन बेस क्रिएट कर लिया। वहीं मुस्कान पूरी तरीके से टूट चुकी थी, पर उन्होंने हार नहीं मानी एंड डबल मेहनत के साथ एक बार फिर से वापस खड़ी हुई और पहले से और भी ज़्यादा पॉपुलर हो गई एंड इस टाइम पर वो सोशल मीडिया का एक जाना पहचाना नाम है। यहाँ तक तो सारी चीज़ें अच्छी चल रही थी। शालिनी एंड शादाब की रिलेशनशिप में भी चीज़ें बहुत अच्छी थी एंड इन लोगों का एक चाइल्ड भी है। पर गाइस, अभी कुछ टाइम पहले ही इन दोनों ने साथ में वीडियोस क्रिएट करना बंद कर दिया, चाहे फिर वो यूट्यूब हो या फिर इंस्टाग्राम, दोनों ने ही अलग-अलग वीडियोस बनाना शुरू कर दिया है। एंड इस कारण फैंस ने जब इनसे लगातार क्वेश्चंस करना शुरू किया कि आप दोनों हस्बैंड वाइफ अलग-अलग क्यों रह रहे हो एंड आप लोग साथ में वीडियोस अपलोड क्यों नहीं कर रहे, तो इस सब का इनडायरेक्टली इन्होंने जवाब दे दिया है कि दोनों के रिश्ते में स्टार्टिंग से ही बहुत प्रॉब्लम्स हो रही थी। हालांकि दोनों एक दूसरे के साथ एडजस्ट करने की कोशिश कर रहे थे, पर अब प्रॉब्लम्स इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि शालिनी अब इस रिश्ते को और भी ज़्यादा टॉलरेट नहीं कर सकती एंड इसीलिए वो अपनी बच्ची को लेकर अलग रहने लगी हैं एंड अपने करियर पर ध्यान दे रही हैं। एंड रिपोर्ट्स की मानी जाए तो बहुत जल्द ही इन लोगों का डिवोर्स भी होने वाला है, प्रोसेस चल रहा है। सो गाइस, ये सारी चीज़ें देखकर व्यूअर्स ने एक बार फिर से सो गाइस, ये सारी चीज़ें देखने के बाद तो एक ही बात कही जा सकती है that karma will hit you back. वहीं दूसरा पॉइंट ये भी हो सकता है कि बहुत जल्द ही Shadab khan का एक सॉन्ग आने वाला है, तो ये दोनों शायद कोई पब्लिसिटी स्टंट कर रहे हों जिस कारण व्यूअर्स का ध्यान इन पर जाए एंड सॉन्ग को एक अच्छा रेस्पॉन्स मिल जाए। आप लोग के क्या व्यूज़ है इसके ऊपर? Please let me know in comment section. I hope video आपको पसंद आया होगा। If you like this video then please hit the like button, do subscribe to my channel for more interesting videos, press the bell icon to never miss any update. अब मैं आपसे मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, be happy, love you all.